The Compound Effect के ऑथर डेरेन हार्डी से मैंने एक बहुत ही प्यारा लेसन सीखा है और ये लेसन बहुत ज़्यादा कॉमन है। आई थिंक दुनिया के सारे लोगों को ये लेसन पता होगा, बट बहुत ही कम लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। वेलकम बैक दोस्तों, हंड्रेड डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के इकतालीसवें दिन में आपका स्वागत है। डेरेन हार्डी कहते हैं कि everyone around you is a teacher, they are teaching you either through examples और by warnings, the key is to distinguish which. मतलब आपके आसपास जितने भी लोग हैं वो सारे आपके टीचर हैं, वो लोग आपको सिखाते हैं थ्रू एग्जाम्पल और थ्रू वार्निंग्स। अब ये आपके ऊपर है कि आप किससे सीखते हो, एग्जाम्पल से सीखते हो या फिर वार्निंग से सीखते हो। फर्ज कीजिए आप कोई स्टूडेंट हैं, एक्चुअली मैं भी स्टूडेंट हूँ, तो अगर आपके पास कोई और स्टूडेंट है, अगर वो खूब मेहनत कर रहा है, वो पढ़ाई कर रहा है, अपने काम पे पूरा फोकस्ड है, इसका मतलब वो आपको एग्जाम्पल दे रहा है कि आप भी मेहनत करो, आप भी उतना फोकस के साथ पढ़ाई करो। और एक स्टूडेंट पढ़ाई नहीं कर रहा है, उसका काम अपने पढ़ाई पे नहीं है, उसका फोकस पढ़ाई पे नहीं है और उसका फोकस अलग चीज़ों पे है, तो इसका मतलब वो आपको वार्निंग दे रहा है कि ये चीज़ें मत करो ताकि बाद में आपको नुकसान ना उठाना पड़े। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। आप कोई पेरेंट हो, कोई गार्जियन हो, तो अगर कोई दूसरा गार्जियन अपने बच्चे के साथ कैसा ट्रीट करता है, अच्छे से ट्रीट करता है, इसका मतलब है कि वो आपको एग्जाम्पल दे रहा है कि आप भी अच्छे से ट्रीट करो। और अगर वो बुरी तरह से पेश आ रहा है, तो इसका मतलब आपको एग्जाम्पल दे रहा है कि आप ऐसा पेश मत आओ, आप अच्छे से पेश आओ। तो ऐसे तो कई एग्जाम्पल है दोस्तों, बट आपको पता लगाना है, आपको ढूंढना है और आपको सीखना है कि मुझे किससे सीखना चाहिए और कैसे सीखना चाहिए, आइदर थ्रू एग्जाम्पल और by warnings. Because at the end मायने ये रखता है कि आप सीख रहे हो या कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे सीखना इंपॉर्टेंट है, सीखना मस्ट है। एक बहुत फेमस फ्रेज है कि जो इंसान सीखता है वो जिंदा रहता है और जो इंसान नहीं सीखता वो मर जाता है, उसकी मौत हो जाती है। तो ज़िंदगी हर वक्त आपको कुछ ना कुछ सिखाती रहती है, तो आपको उस लेसन को सीखते रहना चाहिए। और कहते हैं कि ज़िंदगी कभी-कभी आपको एक लेसन बार-बार सिखाती है जब तक आप नहीं सीखना चाहते हो। नहीं सीखना चाहते हो, ज़िंदगी फिर से आपके पास वो लेसन लेके आएगी, फिर से आपको सिखाएगी और फिर से उस मुश्किल में डालेगी ताकि आप वो लेसन सीख जाओ। नहीं सीखोगे तो वो फिर आएगी। इससे अच्छा है कि आप सीख जाओ और वहाँ से आगे बढ़ जाओ और अपने आप को एक लेवल आगे करो, एक स्टेप आगे करो और एक बेटर इंसान बनो और एक बेटर पर्सन बनो। That's all from my side दोस्तों। ये लेसन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए और जर्नी को सपोर्ट करने के लिए थैंक यू सो मच।